Hi dear friends, this is Dhani Bux Mangrio again और आज की मेरी वीडियो उन सब रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए है B S one, B S two, B S three और B S four, M A previous या फिर एम ए फाइनल जो भी सिंध यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं, रेगुलर स्टूडेंट्स, उनके एग्जामिनेशन फॉर्म किस तरह से फिल होंगे वो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले क्या करना है, आपने सिंपली जो है Eportal सॉरी क्रोम को ओपन कर लेना है। क्रोम ओपन करने के बाद आपने जो है वेबसाइट पे जाना है I T S C dot U Sindh dot E D U dot P K. इसी वेबसाइट पे जाकर आप यहाँ पर अपना जो है roll number and password put करेंगे। अगर आप फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, फ़र्स्ट सेमेस्टर है आपका, या फिर एम ए प्रीवियस के स्टूडेंट्स हैं और फर्स्ट सेमेस्टर है आपका, तो आप लोगों के पास एक आईडी दी हुई होती है एडमिशन के टाइम, ठीक है, जहाँ पर आप लोगों को सीपीएन या फिर फॉर्म की फॉर्म के फॉर्म का स्टेटस वगैरह सारी चीज़ें शो होती हैं, जहाँ से आप अप्लाई करते हैं, ठीक है, वो आपका सी एन आई सी और पासवर्ड आपको मिला हुआ होता है। तो आपने सिंपली क्या करना है, यहाँ पर आपका जो है ऊपर C N I C and नीचे पासवर्ड लगाकर लॉगिन करना है, ठीक है। और लॉगिन दोनों जो है यहाँ पर पुट करने के बाद लॉगिन पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। जैसे ही लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो ये सारी चीज़ें आपको शो हो जाएंगी। अगर आप बी एस या फिर सॉरी बी एस वन या फिर एम ए प्रीवियस के स्टूडेंट्स हैं और आपका ये फर्स्ट सेमेस्टर है, तो इससे पहले आपको एक शो होगा जहाँ पर आपका प्रोग्राम शो होगा कि आप इस प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं और सामने चूज़ लिखा हुआ आएगा, वहाँ पर चूज़ पर क्लिक करेंगे, उसके बाद ये सेम पेज ओपन हो जाएगा। फर्स्ट टाइम वो होता है क्योंकि आपको प्रोग्राम सेलेक्ट करना होता है, ठीक है। उसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपने जो है ये डेस्कटॉप साइट जो आपको ये दिखाई दे रही है ये मार्क कर लेनी है। ये मार्क करेंगे तो जो स्क्रीन है वो लाइक कंप्यूटर विंडो की तरह ओपन हो जाती है और कोई भी मुश्किल नहीं होती फॉर्म को फिल करने में, ठीक है। और जहाँ पर आपने लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम में जाना है, यानी कि एल एम एस, ठीक है। जैसे ही एल एम एस पे जाएंगे तो ये सारे ऑप्शंस आपको शो होंगे। यहाँ पर आपको आपकी अटेंडेंस का रिज़ल्ट, आपके एग्जामिनेशन सेमेस्टर के रिज़ल्ट्स, ये सारी चीज़ें यहाँ पर, स्कॉलरशिप के अपडेट्स, ये सारी चीज़ें यहाँ पर मिलती हैं। अभी आपने क्या करना है, एग्जामिनेशन फॉर्म या फिर कोर्स सिलेक्शन पर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये आपको click here to submit form का ऑप्शन नज़र आएगा। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये सारा जो है शो होगा, आपका रोल नंबर, आपका नाम और आपको सेमेस्टर सेलेक्ट करना होगा कि आप कौन से सेमेस्टर का फॉर्म जो है फिल करने आए हैं। तो जो भी आपका सेमेस्टर हो, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, मेरा फिफ्थ सेमेस्टर है तो ठीक है, मैं फिफ्थ पर क्लिक करने के बाद सबमिट पर क्लिक करूँगा। ये देखें, मैंने ऑलरेडी सबमिट किया हुआ है तो मेरे पास ये शो हो रहे हैं सब्जेक्ट्स कि आपने ये जो है सब्जेक्ट सिलेक्ट किए हुए हैं। आपको ये है कि यहाँ पर आपको क्लिक करना है जो भी सब्जेक्ट्स हैं, लाइक ये देखें हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न लिंग्विस्टिक्स, ये सिलेक्ट करने के बाद ऐड पर क्लिक करना है, ये आपका नीचे हो गया, ठीक है। उसके बाद दूसरा सब्जेक्ट ऐड करना है, तीसरा सब्जेक्ट सिलेक्ट करने के बाद ऐड पर क्लिक करना है, ठीक है। इसी तरह से जो भी आपके सब्जेक्ट्स हैं, माइनर और मेजर्स, कंपलसरी जो भी हैं आपके, वहाँ पर वो सारे ऐड करने के बाद यहाँ पर सेव एंड प्रिंट पर क्लिक करना है। जैसे ही सेव एंड प्रिंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जिस तरह से मेरा ये, मेरे ये सब्जेक्ट्स ऊपर शो हो रहे हैं, आपके भी इसी तरह से शो होने लग जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर सीरीज़ कोई मैटर नहीं करती, आप पहले माइनर सेलेक्ट करते हैं, मेजर्स या कंपलसरी जो भी हो, ठीक है। और उसके बाद कुछ स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं कि ये तो कोर्स सिलेक्शन का फॉर्म है, हमने अभी तक एग्ज़ामिनेशन का फॉर्म नहीं भरा। तो भाई कोर्स सिलेक्शन एग्ज़ामिनेशन यही फॉर्म है, ठीक है। एक ही फॉर्म आप ये आपको ये फिल करना है, इसी को एग्ज़ामिनेशन फॉर्म बोलते हैं, यही कोर्स सिलेक्शन का फॉर्म है, ठीक है। और उसके बाद अगर आप रेगुलर स्टूडेंट्स हैं तो इस फॉर्म की, एग्ज़ामिनेशन फॉर्म की कोई फ़ीस वीस नहीं होती। जो फ़ीस होती है ग्यारह सौ, जो कि पहले हज़ार थी, ठीक है, तो वो उस सूरत में आपने देनी है अगर आप इम्प्रूव या फिर फेल्यूर का एग्ज़ाम दे रहे हैं। लेकिन आप जो जो यहाँ पर कोर्स सेलेक्ट कर रहे हैं ये रेगुलर स्टूडेंट का फॉर्म है और इसकी कोई फ़ीस वीस नहीं होती, ठीक है। और इम्प्रूवर्स या फिर फेल्यूर्स का चालान किस तरह से फिल होता है, ये मैंने ऑलरेडी एक जो है वीडियो अपलोड अपलोड किया हुआ है। तो ये था पूरा जो है प्रोसेस इस को इस फॉर्म को फिल करने का। ये आपका कोर्स सिलेक्शन या फिर एग्जामिनेशन फॉर्म फिल हो गया। Thank you so much, जज़ाकल्लाह एंड बाय बाय।